Hello everyone, welcome to school diaries. आज करते हैं क्लास फिफ्थ के ईवीएस का नेक्स्ट चैप्टर। सो ईवीएस का chapter number one two three four हमने कर लिया था। आज करते हैं chapter number five, blow hot blow cold. तो चैप्टर का नाम है blow hot blow cold. Blow करना मतलब फूकना, ठीक है। हम किसी चीज़ को फूकते हैं ना तो उसको ब्लो करना बोलते हैं, और ब्लो हॉट मतलब गर्म फूकना और ब्लो कोल्ड ठंडा करने के लिए फूकना। चैप्टर में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, देखिए प्रोसेस ऑफ ब्रीदिंग। इस ब्रीदिंग ब्रीदिंग के प्रोसेस, जो हम सांस लेते हैं ना उसके प्रोसेस के बारे में, ब्रीदिंग स्पीड, हमारे सांस लेने की स्पीड क्या होती है, ब्रीदिंग हॉट एंड कोल्ड, कब हम गर्म करने के लिए फूकते हैं, कब हम ठंडा करने के लिए फूकते हैं। Then good breathing habits, अच्छी आदतें, जब हम सांस लेते हैं ना तो हमें कुछ अच्छी आदतें हैं जो हमें फॉलो करनी चाहिए। तो यही सारी बातें हैं जो इस चैप्टर में बताई गई है। तो चलिए चैप्टर को रीड करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर ये गर्ल क्या बोल रही है, देखिए, Diya follow me, take a long deep breath, you can feel your chest moving outward, now breathe out, you can feel your chest moving inward. तो ये बोल रही है, तो दिया से बोल रही है, दिया एक काम करो, टेक अ लॉन्ग ब्रेथ, मतलब एक लंबा सा सांस लो। तो जब आप सांस लेते हैं आपका चेस्ट जो है बाहर की तरफ आता है, और जब आप सांस छोड़ते हैं तो चेस्ट भी अंदर की तरफ चले जाता है। ये ध्यान देने के लिए बोल रही है ये लड़की दिया से, ठीक है। और ये दोनों जो है लॉन्ग ब्रेथ ले रहे हैं, डीप ब्रेथ ले रहे हैं, लंबी सांस ले रहे हैं। तो चलिए अभी चैप्टर को पढ़ते हैं, आप भी ये जरूर ट्राई करके देखिए। All living things breathe to stay alive. सारे जो लिविंग थिंग्स हैं वो सांस लेते हैं, किस लिए? अलाइव रहने के लिए, जिंदा रहने के लिए। Breathing is taking in and giving out air, ठीक है। तो ब्रीदिंग क्या होता है? सांस अंदर लेना और सांस बाहर लेना, यही होती है ना ब्रीदिंग। ब्रीदिंग किसको बोलते हैं? हम जो सांस लेकर छोड़ते हैं वही है breathing. We breathe in oxygen and breathe out carbon dioxide. हम अंदर लेते हैं ऑक्सीजन और बाहर छोड़ते हैं carbon dioxide. Breathing helps our body to absorb oxygen and remove harmful carbon dioxide. Breathing करने से क्या होता है, वो हमारे बॉडी को हेल्प करता है। ऑक्सीजन एयर है जो हमारे बॉडी को चाहिए वो हम अंदर ले लेते हैं, और जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो हम बाहर छोड़ देते हैं। वो हार्मफुल है, मतलब वो हमारे बॉडी को उसकी ज़रूरत बिल्कुल नहीं होती, वो हार्मफुल गैस है जिसे हम बाहर छोड़ते हैं। पर प्लांट्स क्या करते हैं, वही कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं और वो हमें ऑक्सीजन दे देते हैं। The oxygen we breathe in helps to digest the food and convert it into energy. अब ये जो ऑक्सीजन हम लेते हैं वो किस लिए चाहिए, देखिए, क्योंकि हम जो खाना खाते हैं ना उस खाने को डाइजेस्ट करने में इस ऑक्सीजन की बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि वही है जो हमारा फूड डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है और हमारे जो फूड है खाया हुआ उसको एनर्जी में बदलता है, और इसीलिए हमें ताकत आती है, शक्ति आती है काम करने के लिए, खेलने के लिए, ठीक है। तो ऑक्सीजन बहुत ज़रूरी है, हमारे खाने को डाइजेस्ट करता है और हमारे खाने से जो है एनर्जी निकालता है।
अब देखते हैं जो मेन सिस्टम है ब्रीदिंग का, वो क्या है? रेस्पिरेटरी सिस्टम, यानी हमारे सांस अंदर बाहर छोड़ने का जो सिस्टम हमारे बॉडी में चल रहा है। The process of breathing in air. देखिए अभी ब्रीदिंग इन एयर मतलब वो प्रोसेस जिससे हम सांस अंदर लेते हैं उसको हम इनहेलेशन या इंस्पिरेशन बोलेंगे। तो ये टर्म याद रखिए, इनहेल करना मतलब सांस अंदर लेना और ब्रीद आउट को क्या बोलेंगे? एक्सहेलेशन या एक्सपिरेशन। सो ये कंफ्यूज नहीं होना है, सांस अंदर जा रहा है ना, तो याद रखिए इन, इन का मतलब सांस अंदर जा रहा है और एक्स का मतलब सांस बाहर जा रहा है। सो अभी कभी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। इनहेल करना मतलब अंदर लेना सांस को और एक्सहेल करना मतलब सांस को बाहर छोड़ना, ठीक है। तो ये दो टर्म्स हैं। The whole process is called respiration. और ये जो प्रोसेस जो हो रहा है, आप सांस अंदर लेते हैं then बाहर छोड़ते हैं, उस प्रोसेस को हम बोलेंगे रेस्पिरेशन। इसीलिए इस पूरे सिस्टम का नाम है रेस्पिरेटरी सिस्टम, क्योंकि ये हम क्या हो रहा है प्रोसेस, रेस्पिरेशन हो रहा है। The organ system responsible for respiration is called respiratory system. और वो सारे ऑर्गन्स जो जो बॉडी पार्ट्स आपके यूज होते हैं इस रेस्पिरेशन में, उन सभी को मिलाकर एक सिस्टम बनता है ना, उस सिस्टम को बोलते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम, ठीक है, जो कि सांस लेने और छोड़ने का काम करती है। Then the main organ of respiratory system. अब देखिए कौन कौन से ऑर्गन है जो रेस्पिरेशन में काम आते हैं, वो है मेन देखिए नोज, नाक से हम सांस लेते हैं। विंड पाइप, विंड पाइप क्या होता है, जो यहाँ पर एक पाइप होती है हमारे थ्रॉट के वहाँ पे, है ना, दो पाइप होती है ना, एक फूड पाइप होती है और एक विंड पाइप होती है। फूड पाइप किस लिए, खाना जाने के लिए, और विंड पाइप जो हमारी सांस अंदर बाहर होती है, ठीक है। Then आता है लंग्स, है ना, जिसमें हम अपना सांस भरते हैं और बॉडी उसको एब्जॉर्ब कर लेती है और हम कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ देते हैं, ठीक है। तो ये सारे ऑर्गन्स हैं जो आपके रेस्पिरेशन में यूज होते हैं। We breathe in air through our nose, हम सांस लेते हैं नाक से। We breathe, the air we breathe becomes warm in our nose, और नाक में जाकर ही वो जो सांस है वो गर्म हो जाती है, वार्म हो जाती है। फिर क्या होता है, it goes through the wind pipe into the pair of bag like structure located in our chest. तो और उसके बाद ये जो सांस है वो चली जाती है हमारे विंड पाइप से हमारे लंग्स की ओर। हमारे साथ दोनों तरफ लंग्स होते हैं, है ना, तो उसमें जाकर वो हवा भर जाती है और the lungs are protected by rib cage. Rib cage क्या होता है, देखिए ये देखिए पिक्चर में ये है आपका रिब केज, ठीक है। तो ये इसका काम क्या है, हमारे लंग्स और हार्ट को प्रोटेक्ट रखना, क्योंकि अगर हम गिर विर जाएंगे ना तो भी वो हमें प्रोटेक्ट रखेगा। तो स्केलेटन का काम ही यही होता है ना, हमारे बॉडी को और उसके इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट रखना। तो इसीलिए रिब केज क्या होता है, देखिए जो हमारे लंग्स को प्रोटेक्ट रखता है। It consist of, अब रिब केज में देखिए twelve pair of curved bones होते हैं। देखिए पिक्चर में यहाँ पर जो इस तरीके से बोन्स आपको दिख रहे हैं ना, वो टोटल देखिए ट्वेल्व बोन्स होते हैं जो कर्व्ड है, यानी मुड़ी हुई, स्ट्रेट नहीं है ना, ये मुड़ी हुई है लंग्स के शेप में, ताकि उन्हें प्रोटेक्ट कर सके।
The rib cage also protects the heart, और वो हमारे हार्ट को भी प्रोटेक्ट करता है। Then देखिए a strong muscular organ called diaphragm. अब देखिए डायफ्राम कहाँ पे, देखिए देखिए आपको यहाँ पे दिख रहा है एक रेड कलर का पार्ट यहाँ पे नीचे दो लंग्स के नीचे, ये होता है डायफ्राम। ये कहाँ पर होता है? हमारे हार्ट के नीचे। देखिए बिलो the heart, दोनों लंग्स और हार्ट के नीचे होता है ये डायफ्राम, जैसे कि आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं। It moves our chest in and out every time we breathe. और ये जो है हिलता है, मूव करता है जब हमारा चेस्ट भी अंदर बाहर होता है, जब हम सांस लेते हैं, है ना, तो तभी जो है ये डायफ्राम भी मूव होता है। उसके बाद देखिए when we breathe in air the diaphragm moves down and lungs expand with the inhaled air. जब हम सांस लेते हैं हमारा लंग्स भर जाता है, है ना, और लंग्स भरने पर क्या होता है ना, वो डायफ्राम को नीचे की तरफ पुश कर देता है, मतलब डायफ्राम जो है नीचे की तरफ चले जाता है थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि लंग्स भर जाती है तो वो ज़्यादा स्पेस लेगा। और when we breathe out, और जब हम सांस छोड़ते हैं और अपना लंग्स खाली करते हैं एयर से, है ना, जो एयर हमने भरी थी वो बाहर निकालते हैं, तो डायफ्राम भी जो है रिलैक्स हो जाता है और वो वापस ऊपर की तरफ आ जाता है। सो ये प्रोसेस आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Then there are millions of air sacs. अब देखिए जो हमारा बॉडी के अंदर, जो हमारा लंग्स के अंदर ना बहुत सारे एयर सैक्स हैं, जैसे कि एयर की छोटे छोटे बबल्स, वो जो छोटे छोटे एयर सैक्स होते हैं उसको हम बोलेंगे एल्वियोलाई, ठीक है, जो कि हमारे लंग्स के अंदर होता है। They are covered with a network of tubes that carry blood around the body. और ये जो एल्वियोलाई है उसके जो है चारों तरफ वो जो है कवर्ड होता है बहुत सारे छोटे छोटे ट्यूब्स, नेटवर्क ऑफ ट्यूब्स मतलब बहुत सारे ट्यूब्स जो कि ब्लड को कैरी करते हैं हमारे बॉडी में। ये बातें हैं जो यहाँ पर कही गई है। अब देखते हैं आगे। अभी देखिए ये सारे नाम आप याद रखिए, लेबलिंग कैसे करते हैं। देखिए जब हम ब्रीद इन करते हैं, जब हम सांस अंदर लेते हैं क्या होता है देखिए, और जब सांस बाहर लेते हैं क्या होता है, ठीक है। तो हम जब सांस अंदर लेते हैं उसको इनहेलेशन बोलेंगे, इन याद रखिए क्योंकि सांस अंदर जा रही है, इन इनहेलेशन, और सांस बाहर जा रही है एक्स एक्सहेलेशन, ठीक है। और इस दोनों को मिलाकर बोलेंगे रेस्पिरेशन, जो कि पूरा प्रोसेस है। अब देखिए आपको पता चल गया कि रिब्स क्या होते हैं, जो कि ये हमारा रिब केज है ना, ये पूरा स्केलेटन का ये वाला पार्ट रिब्स है, ठीक है, जिसमें जिसके अंदर रहता है हमारा हार्ट और लंग्स। अब ये देखिए फ्लोटिंग रिब्स क्या होते हैं। देखिए अब यहाँ पे पिक्चर में आप देख रहे हैं कि जिस तरीके से आगे ये रिब्स है वैसे ही पीछे भी है, है ना। एक जो है हमारे चेस्ट और ब्रेस्ट जो फ्रंट पार्ट है वहाँ पे कनेक्टेड होता है, और जो पीछे का पार्ट है ना ऐसे कर्व्ड, वो हमारे बैकबोन से, हमारी पीठ से कनेक्टेड होता है। जो रिब्स है सारे रिब्स जो है आगे भी है पीछे भी है, लेकिन नीचे जाते जाते देखिए आगे रिब्स नहीं है और पीछे है, ठीक है। तो इसको हम फ्लोटिंग रिब्स बोलेंगे, जो सिर्फ पीछे की तरफ कनेक्टेड है और आगे की तरफ यहाँ पे खाली है। देखिए यहाँ पे ट्रायंगल शेप में स्पेस छुटा हुआ है, तो आगे इक्वली नहीं है। तो ये शेप होती है हमारी रिबकेज की। वो रिब्स जो पीछे की तरफ है लेकिन वहां पे आगे की तरफ नहीं है तो वो है फ्लोटिंग रिब्स। ठीक है, अब आगे देखते हैं, inhaled oxygen get absorb by the blood. तो हम जो सांस लेते हैं, ऑक्सीजन जो हम अंदर लेते हैं ना, वो हमारे ब्लड में एब्जॉर्ब हो जाता है, मतलब हमारे खून में वो जाकर मिल जाता है। Which distributes oxygen to whole body. और उससे क्या होता है, हमारा ऑक्सीजन जो है पूरी बॉडी में फैल जाता है। जो ऑक्सीजन हम इनहेल करते हैं वो उस ब्लड में जाके मिल जाता है और हमारे पूरी बॉडी में फैल जाता है। The food is oxidised to release energy. और जो खाना हम खाते हैं, जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा था, खाना जो हम खाते हैं उस खाने को डाइजेस्ट करने के लिए भी ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है और तभी जो है एनर्जी रिलीज होता है, मतलब हमारे शक हमें शक्ति मिलती है काम करने के लिए, और कार्बन डाइऑक्साइड भी रिलीज होता है। Carbon dioxide gas is harmful to the body. Carbon dioxide जो है हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल है, सिर्फ ऑक्सीजन ही अंदर लेते हैं ना। It is sent through the bloods to the lungs. और जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना, खाना डाइजेस्ट होते समय हमने ऑक्सीजन अंदर लिया और कार्बन डाइऑक्साइड निकाल कर बाहर छोड़ दिया, और यही जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो जो है ब्लड ब्लड के थ्रू ही वो लंग्स में जाता है, आउट ऑफ the body, और then जो है बॉडी से बाहर चला जाता है थ्रू the nose, नाक से वो बाहर भी चले जाता है। ठीक है, तो आपको पूरा प्रोसेस समझ में आया। सबसे पहले हम ऑक्सीजन लेते हैं नाक से, फिर वो जाता है विंड पाइप में, है ना, जो कि हमारा पाइप होता है सांस लेने छोड़ने का। उसके बाद हो गया लंग्स में, लंग्स में जो एल्वियोली जिसे हमने पढ़ा था, छोटे छोटे एयर सैक्स में जाकर मिल जाते हैं और वो ब्लड में चले जाते हैं। ठीक है, एल्वियोली में बहुत सारे ट्यूब्स कनेक्टेड होते हैं जो हमारे ब्लड में जाके मिल जाते हैं और हमारी पूरी बॉडी में जाके वो फैल जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, हमारे बॉडी में जब फैलेगा तो वो हमारे फूड की तरफ जाएगा। जब का डाइजेशन चल रहा होता है वहां पर वो ऑक्सीजन ले लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड वहां पर रिलीज हो जाता है, और वो कार्बन डाइऑक्साइड फिर जाकर ब्लड में मिल जाता है। अब वो वापस जा रहा है, ठीक है, वो कार्बन डाइऑक्साइड दोबारा ब्लड में जाकर मिल गया और वो ब्लड गई हमारे एयर सैक्स में, यानी हमारे लंग्स के अंदर, और फिर लंग्स के अंदर से वो ब्लड बाहर गई ट्रैकिया से, और फिर ट्रैकिया से वो बाहर गया नोज में, और नोज के बाद हमने वो फिर बाहर छोड़ दिया। ठीक है, तो ये प्रोसेस है हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम का जो हमारे बॉडी के अंदर होते जा रहा है। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं जो कि आपको इस तरीके से कंप्लीट करना है। अब नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं ब्रीदिंग स्पीड, मतलब हमारे सांस लेने का जो स्पीड है, हम किस तरीके से सांस लेते हैं। The speed of breathing changes with different activities. जो हमारी ब्रीदिंग की स्पीड है ना वो हमेशा बदलती रहती है, हम हमेशा एक ही स्पीड में सांस नहीं लेते हैं। It becomes faster when we run, swim और साइकिल। जब हम रन करते हैं, जब हम भागते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, डांस करते हैं, स्विम करते हैं, जब हमारे बॉडी में मूवमेंट ज़्यादा होती है तो हमारे सांस भी जल्दी जल्दी हमें लेना पड़ता है, क्योंकि हमें ऑक्सीजन की कमी फील होती है और हम जल्दी जल्दी सांस लेते हैं, सांस लेने की स्पीड बढ़ जाती है।
It is because when we require more oxygen the heart beats faster to pump more blood. और ऐसा क्यों होता है, जब हम भागते हैं तो हमें मोर ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि हमारे बॉडी को ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है। तब हम जो है जल्दी जल्दी सांस लेते हैं और जल्दी जल्दी सांस लेने, ज़्यादा सांस लेने से क्या होता है, हार्ट बीट भी ज़ोर ज़ोर से पंप करता है ब्लड को। हार्ट बीट का काम वही है ना, ब्लड को पंप करना। तो ये सारी चीज़ें जो है तब बहुत जल्दी होती है। The blood carries oxygen to all body parts in order to burn food faster, to release more energy. और ये जो ब्लड है ना, जो ऑक्सीजन को लेके जाता है बाकी सारे बॉडी पार्ट्स में, उससे जो है फूड जो है बहुत जल्दी बर्न होता है। मतलब बहुत जल्दी हमारा डाइजेशन भी हो जाता है और फूड भी बर्न हो जाता है और एनर्जी भी निकल जाती है। इसीलिए हम बोलते हैं कि एक्सरसाइज करना ज़रूरी होता है, क्योंकि हम जो खाना खाते हैं वो वहीं पर पड़े नहीं रहता, बहुत जल्दी बर्न हो जाता है और हमारी एनर्जी भी जल्दी रिलीज हो जाती है अगर हम प्रॉपरली फिजिकल वर्कआउट करें तो। ठीक है। On an average our heart beats, अब देखिए ये इंपॉर्टेंट है, हमारा हार्ट बीट एक मिनट में कितनी बार हमारा हार्ट बीट होता है। देखिए सेवेंटी टू टाइम्स पर मिनट, अगर आप देखोगे एक मिनट में सेवेंटी टू बार हार्ट बीट करेगा। ठीक है। It beats approximately one lakh times a day to pump blood to all the body parts. अब देखिए एक दिन की बात करें, एक मिनट में तो सेवेंटी टू, तो अगर एक दिन की बात करें तो वो एक लाख टाइम्स, वन लाख टाइम्स जो है वो पंप करेगा ब्लड को बाकी सारे बॉडी पार्ट्स को। पंप करना मतलब क्या, इस तरीके से अंदर बाहर करके जैसे हम किसी चीज़ को दबाते हैं, है ना, तो उसे पंप करना बोलते हैं। Resting heart pumps blood slowly about sixty times in a minute. Resting heart मतलब जब हम सो रहे होते हैं या फिर कहीं पर लेटे होते हैं, तब हमारा हार्ट भी रेस्ट ले रहा है ना, तब जो है पंप बहुत स्लोली करता है और तब हम देखेंगे तो सिर्फ सिक्सटी टाइम्स एक मिनट में ब्लड को पंप करेगा, सिक्सटी टाइम्स, ठीक है, नहीं तो और नॉर्मली सेवेंटी टू टाइम्स करता है। Doctor listen to heart beat of a patient by using a special instrument called stethoscope. तो स्टेथोस्कोप तो आप सबने देखा होगा, ये है ना जो डॉक्टर हमेशा वेयर करते हैं अपने नेक पे, आपने देखा है ना, हम पिक्चर में हमेशा देखते हैं कि डॉक्टर के गले में क्या होता है, स्टेथोस्कोप होता है, ठीक है। तो ये क्यों होता है, ये इससे जो है हमारी हार्ट बीट का पता लगता है कि हमारी हार्ट बीट एक मिनट में कितनी बार बीट हो रही है। तो इसी चेकिंग के लिए जो है डॉक्टर स्टेथोस्कोप का यूज़ करते हैं और वो हमारे हार्ट में भी रख के देख सकते हैं या फिर हमारे रिस्ट को भी वो पकड़ के चेक कर सकते हैं, क्योंकि आप अपने रिस्ट के वहां पर अपना फिंगर लगा के देखिए, वहां पर भी आपकी हार्ट बीट का पता चलता है। We can also feel the heartbeat of a person by touching the wrist of the person's left hand with the fingers of your right hand. तो डॉक्टर क्या करते हैं, आपके लेफ्ट हैंड के रिस्ट को पकड़ के देखते हैं विथ his right hand, मतलब डॉक्टर अपने राइट हैंड के फिंगर्स को यूज करके आपके लेफ्ट हैंड के रिस्ट पर हार्ट बीट चेक करते हैं, ठीक है। You can count your pulse rate, और वहां पर जो है जो पता चलता है वो है पल्स रेट, और वही है जो नंबर ऑफ टाइम्स आपके हार्ट बीट बजता है एक मिनट में। पल्स रेट वहां पर भी हमें दिखाई देती है, उसको पल्स रेट बोलेंगे, जो कि हार्ट बीट का रेट ही है एक मिनट में जो बजता है। तो ये सारी बातें हैं जो यहाँ पर बताई गई हैं।
अब देखिए हमारा जो लेफ्ट लंग है ना वो स्मॉलर होता है हमारे राइट लंग से। ऐसा क्यों होता है बताइए? क्योंकि लेफ्ट साइड में ही हार्ट होता है, तो हार्ट को भी बैठने के लिए जगह चाहिए है ना, तो इसीलिए हमारा राइट लंग बड़ा होता है और लेफ्ट लंग थोड़ा सा साइज में छोटा होता है। देखिए हमारा हार्ट जो है बीट करना शुरू कर देता है जब से हम पैदा होते हैं। जैसे ही हम पैदा होते हैं ना हमारा हार्ट बीट जो है बजने लगता है, और वो कब स्टॉप होता है देखिए, जब हम मर जाते हैं, when we die. ठीक है, जब एक इंसान मर जाता है तब उसका हार्ट बीट रुकता है, नहीं तो तब तक वो बजते रहेगा, हार्ट कभी रेस्ट नहीं लेता। ठीक है, और वो कभी टायर भी नहीं होता, कभी थकता भी नहीं है। नेक्स्ट टॉपिक है ब्रीदिंग हॉट एंड कोल्ड। अब देखते हैं ब्रीदिंग हॉट एंड कोल्ड क्या है। कभी हम फूंकते हैं ठंडा करने के लिए और कभी हम फूंकते हैं चीज़ों को गर्म करने के लिए। ऐसा कैसे हो सकता है, देखते हैं। देखिए, we blow on hot things to cool them. हम गर्म चीज़ों को फूंकते हैं उसे ठंडा करने के लिए। जैसे कि आपने कोई गर्म चाय ले ली या गर्म कॉफी गर्म कॉफ़ी गर्म दूध या फिर कोई भी हॉट आइटम खाने से पहले आप क्या करते हो, उसको फूंकते हो ताकि वो थोड़ा ठंडा हो जाए और they don't burn your tongue, मतलब जिससे कि आपकी जीभ ना जले। तो इस समय में देखिए हमने क्या किया, फूका और गर्म चीज़ को ठंडा कर दिया। अब नेक्स्ट देखते हैं, we blow on our hand to warm them on chilly days. और देखिए कभी कभी इसका उल्टा हम करते हैं, कभी कभी ठंडी जब हमें लगती है तो हम अपने हाथों में फूंकते हैं, हल्के से ब्लो करते हैं, तो क्या होता है, हम तो हमारे हाथों में क्या आती है, गरम गरम हवा आती है और हम अपने हमें अच्छा लगता है अपने हाथों को हम गर्म करने के लिए भी इस तरीके से फूंकते हैं। It is because our body is warm inside at a temperature of ninety eight point four degree Fahrenheit. जब बाहर गर्मी हो रही होती है तो हमारा बॉडी ठंडा होता है, हम फूंकते हैं तो ठंडी हवा आती है, और बाहर जब ठंडी होती है हमारा बॉडी के अंदर गर्म होता है और जब तब हम जब फूकेंगे तो गर्म हवा आएगी। अब नेक्स्ट देखिए, blow on a mirror और your spectacle glasses. अब देखिए कभी कभी आपने देखा है, कभी आप अगर शीशे में फूकेंगे या फिर किसी अपने ग्लासेस में जो आप चश्मा लगाते हैं उसमें फूक कर देखिए, तब आप देखते हैं सरफेस बिकम्स क्लाउडी, तो वहां पर जो है धुंधला धुंधला सा हो जाता है। ऐसा क्यों होता है देखिए, it is because our breath has water vapor which condense on coming in contact with a cold surface. क्योंकि हमारे सांस भी क्या है, वाटर वेपर है, उसमें भी वाटर पार्टिकल्स हैं, ठीक है, जो कि बाहर आने पर किसी चीज पर आकर बैठ जाती है उसके सरफेस पे, यानी कोल्ड सरफेस में। क्योंकि जब हम फूंकते हैं हमारे बॉडी के अंदर से भी जो है हमारे सांस में वाटर वेपर ही निकल रहा है। वाटर वेपर क्या होता है, जब हम पानी को गर्म करते हैं तो पानी के अंदर से जो धुआं ऊपर जाता है, जो स्टीम है ना, जो कि ऊपर जाता है, उसे वाटर वेपर बोलते हैं। तो जब हम फूंकते हैं ना तो हमारे मुंह के अंदर से जो हवा निकल रही है उसमें भी वाटर वेपर होता है। इसीलिए जब आप मिरर में फूंकते हो या किसी ग्लास आइटम में फूंकते हो तो वहां पर जो है एक क्लाउडी फीलिंग सा आता है, आपने देखा होगा ये। We blow on our burnt fingers to cool them. अगर हमारी उंगलियां जल गई हो तब हम अपने हाथ में फूंकते हैं उसको ठंडा करने के लिए, उसको ठंडाहट देने के लिए, because The air we breathe out is cooler than the burnt area. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम जो सांस छोड़ते हैं ना वो ठंडा होता है अगर हम बर्न्ट एरिया का टेम्परेचर से उसे कंपेयर करेंगे तो। तो हर चीज़ का जो है एक टेम्परेचर होता है ना, कहीं पर ज़्यादा कहीं पर कम। तो अगर गर्म चीज़ें, बर्न्ट जली हुई चीज़ों पर अगर हम फूकेंगे ना तो उससे ठंडा होगा हमारा ब्रीथ जो हम उस पर फूक रहे हैं। इसीलिए हमें जो है ठंडाहट मिलती है, क्योंकि हमारा सांस तब जो है ठंडा होता है उस बर्न्ट एरिया से, उस जले हुए जगह से हमारा सांस ज़्यादा ठंडा होता है। A person cooking on a chula blow on the burning pieces of a wood. अब यहाँ पे आप पिक्चर देखिए, पहले ऐसे खाना बनाते थे है ना चूल्हे पे, तो क्या करते थे, लकड़ियों में आग जलाकर इसके अंदर डालते थे चूल्हे में और उसको फूकते थे। तो फूकने से क्या होता है देखिए, तो उससे जो है वहाँ पर जो ऑक्सीजन की लेवल है ना, ऑक्सीजन वहाँ पर बढ़ जाता है और वो फायर में ज़्यादा हेल्प करता है। ठीक है, तो ऑक्सीजन हेल्प करता है फॉर फायरिंग। ठीक है, तो ऑक्सीजन जो है फायर में भी हेल्प करता है, इसीलिए जो है लोग इस तरीके से चूल्हे में ब्लो करते हैं कि वहाँ पर और और ज़्यादा आग जले। ठीक है, तो ये सारे यूजेस हैं जो हम अपने ब्रीदिंग से करते हैं, ब्लो करते हैं चीज़ों में, कभी गर्म के लिए कभी ठंडे के लिए। और यहाँ पे ग्रैनी बता रही है कि कभी भी अपनी सांस को बहुत ज़्यादा टाइम तक होल्ड करके मत रखना, क्योंकि उससे जो है हमारे हार्ट पर, हमारे लंग्स पर जो है बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, है ना। बहुत, तो इस तरीके का गेम भी आपको कभी नहीं खेलना है, ये सारी चीज़ें अच्छी नहीं होती हमारे बॉडी के लिए। अब देखिए यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं कि हमारा ब्रीथ, जब हम ठंडे के दिनों में हम जब फूकते हैं, ब्लो करते हैं ना, तो हमारा ब्रीथ इतना फॉगी फॉगी क्यों होता है, है ना। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि देखिए जब बाहर ठंडा होता है, हमें ये तो पता है कि हमारे ब्रीथ में वाटर वेपर है, है ना। इस जो वाटर वेपर जब एटमॉस्फेयर से मिलता है तो वो छोटे छोटे पानी के ड्रॉपलेट्स बन जाते हैं, ठीक है, और वही हमें दिखाई देते हैं एयर में फॉग की तरह। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, जो आपने भुट्टे वाले को देखा है जो भुट्टा भुन भुन के इस तरीके से देता है उसको गर्म करके, तो आपने देखा वो हमेशा उसमें पंखा करते रहता है, फैनिंग the fire, मतलब वो हमेशा उसमें पंखे करते रहता है। तो ऐसा क्यों करता है? क्योंकि देखिए अभी हमने पढ़ा था कि ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है फायर के लिए। सो ऑक्सीजन जो है हेल्प करता है बर्निंग में। जब हम फूकते हैं या फिर हम इस तरीके से किसी चीज़ पर हवा करते हैं तो बर्निंग प्रोसेस में ऑक्सीजन आता है और ऑक्सीजन जो है फायर में हेल्प करता है। इसीलिए वो जो भुट्टे वाला है ना, वो इस तरीके से फैन करते रहता है अपने फायर को जब वो भुट्टा भुन रहा होता है। Then देखिए नेक्स्ट पूछा है कि जब आपको चोट लग जाती है कहीं पर आंख में, तो आप जो क्या करते हो, तुरंत अपना हैंकी लेते हो, उसमें फूकते हो, हैंकी को गर्म करते हो और अपने आंखों में रख देते हो। तो ऐसा क्यों करते हो? क्योंकि ना अगर आपकी आंखें रेड हो जाए या इंजर्ड हो जाए, कुछ सूज जाए, स्वेलिंग आ जाए, तो अगर आप वहाँ पर किसी वार्म चीज़ को रखोगे तो वो स्वेलिंग में मदद करेगा, यानी वो जो सूजा हुआ है ना वो चला जाएगा और आपको बहुत ज़्यादा राहत भी देगा, आपको रिलीफ भी देता है। ठीक है, तो इसीलिए हम ये वाली सारी एक्टिविटीज़ करते हैं जब हमें चोट लगती है। ठीक है, अभी नेक्स्ट हमें पढ़ना है good breathing habits. Good breathing habits मतलब वो सारी अच्छी आदतें जो हमें सांस लेते और छोड़ते समय करनी चाहिए। देखिए क्या क्या करना चाहिए? We must try to breathe in fresh air. हमेशा ट्राई करें कि फ्रेश एयर ही ब्रीथ करें। तो वो कैसे कर सकते हैं? आपके घर की जो दरवाजे हैं, खिड़कियां हैं, उसको हमेशा तो ज़्यादा समय उसको खुले रहने दीजिए ताकि फ्रेश एयर घर के अंदर आए। पूरा बंद मत रखिए अपना आपका घर या फिर आपका कमरा, ठीक है। फ्रेश एयर ही आपको इनहेल करना है। Do not cover your head while sleeping. जब आप सोते हो ना तो आपको अपना मुंह एकदम तकिए में दबाकर इस तरीके से नहीं सोना है, फिर क्या होगा, आपको फ्रेश एयर नहीं मिलेगी। तो अपने मुंह को कवर करके या फिर ब्लैंकेट पूरा सर में ओढ़कर इस तरीके से आपको नहीं सोना है, तो क्या होगा, फ्रेश एयर आपको नहीं मिलेगा। Always breathe in through your nose, not through the mouth. अब देखिए, हम तो सांस मुंह से भी ले सकते हैं, नाक से भी ले सकते हैं। हमेशा अपने नाक से ही इनहेल करने वाली आदत डालिए। कुछ बच्चे होते हैं जो मुंह से सांस लेते हैं, ठीक है, तो ऐसा नहीं करना है। ऐसा क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो नाक से जब आप हवा लेते हो ना, तो नाक के अंदर आपको पता है आपके छोटे छोटे बाल होते हैं जो कि फिल्टर का काम करते हैं, है ना, हेयर होते हैं हमारे नाक के अंदर। तो आप जब नाक से आप ऑक्सीजन लोगे तो क्या होता है, वहाँ पे जो डस्ट है, जो जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उस ऑक्सीजन में आपके विंड पाइप में नहीं जा पाएंगे, वहीं पर आपका जो एयर जो है फिल्टर हो जाएगा, ठीक है। इसलिए हमेशा हमें नाक से ही सांस लेना है। मुंह से सांस लोगे तो डायरेक्टली वो उसमें कुछ भी गंदी हवा है या फिर डस्ट पार्टिकल है वो डायरेक्टली आपके विंड पाइप में चली जाएगी। इसलिए हमेशा एयर को भी हमें फिल्टर करके अंदर भेजना है, तो इसीलिए नाक से ही हमें सांस लेना है। Practice some deep breathing exercise every morning in the fresh air. आपको प्रैक्टिस करना है। सो, योगा की प्रैक्टिस कीजिए या फिर सुबह सुबह उठकर लंबी लंबी सांस ले फ्रेश एयर में जाके, यानी बाहर जाकर, टेरेस में जाकर फ्रेश एयर ब्रीथ करने की कोशिश करिए मॉर्निंग के टाइम में, क्योंकि तब जो है एयर बहुत ही ज़्यादा फ्रेश होती है और आपके शरीर के लिए बहुत ही हेल्दी होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको करनी चाहिए, ब्रीदिंग हैबिट्स। उसके बाद देखिए एक्सरसाइजेस हैं, टिक the correct option जो आपको इस तरीके से कंप्लीट करना है। और इसी के साथ हमारा वीडियो भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। होप कि आपको चैप्टर समझ में आया होगा। सो, यही आपका चैप्टर था blow hot and blow cold. Okay, so अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।